RIP के नाम से। वन सेकेंड, यस, <coughs> आज का Lecture मैं कराऊंगा Riverbed में। इसमें हम इम्प्लीमेंट करेंगे Routing Information Protocol RIP। उसके लिए आपको पहले आर आई Riverbed इंस्टॉल होना चाहिए, OPNET या कह लें Riverbed Modeler कोई भी होना चाहिए। मेरे पास एक एकेडमिक एडिशन लेटेस्ट वर्जन है जो कि मैंने डाउनलोड किया, उसे एक्टिवेट किया। इसमें लिमिटेड फीचर्स हैं, लेकिन उम्मीद है कि काम हमारा हो जाएगा। RIP में सबसे पहला काम ये है कि आपने फ़ाइल में जाना है, उसमें आपने क्रिएट करना है न्यू। इसमें और कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप फिर प्रोजेक्ट को क्लिक करेंगे। प्रोजेक्ट क्लिक करके आपने ओके दबा देना है। जब ओके दबाएंगे तो आपके पास एक मेजर विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें आप मेजॉरिटी ऑफ द काम करेंगे। आ, मेरा सिस्टम स्लो है, माइंड ना करना प्लीज़। अच्छा जी, ये हमारे पास एक विंडो है एक्चुअल की, जैसे मेरा आप पिछले Lecture देख सकते हैं। तो बेसिकली मैंने RIP करना है, तो जैसे मैंने आपको लास्ट Lecture में बताया था, अगर देखें मेरा, तो उसमें लिखा हुआ है कि इनिशियल लेटर्स जो भी आपने प्रोजेक्ट का नेम देना है, तो आपने नेम का इनिशियल अंडरस्कोर और उसके बाद जो भी आपने प्रोजेक्ट बनाना है, क्रिएट करना है। मेरा है RIP क्रिएट, तो मैं RIP करूँगा। उसके बाद सिनेरियो, मेरे पास दो, इस प्रोजेक्ट में मैं दो सिनेरियो बनाऊंगा। इसमें मैं मल्टीपल राउटर्स को कनेक्ट करूंगा और आपस में डाटा ट्रांसफ़र करूंगा। उसके बाद मैं एक लिंक को फेल कर दूंगा, जिसमें मैं देखूंगा कि उस राउटर्स पर डाटा ट्रांसमिशन में क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। उम्मीद करता हूं कि रिज़ल्ट जो मैं चाह रहा हूं वही होगा। तो पहली चीज़ करूंगा मैं उसके लिए कि लिंक फेल होता है ही नहीं, सिंपल के लिंक फेल ना करें हम इसे, तो लिखूँगा नो link failure. ये मेरे सिनेरियो का नाम है। अगर आपने चेंज करना चाहे तो आप चेंज कर सकते हैं। ओके दबाया, आप क्रिएट एम्प्टी सिनेरियो करेंगे, नेक्स्ट। उसके बाद आपने जो चूज़ करना है वो ऑफिस लेवल या कैंपस, कैंपस लेवल का लें, network बनाना है। कैंपस लेवल का आपने network क्रिएट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। साइज़ आप जो मर्ज़ी रखें, टेन बाई टेन माइल्स कर लें या टेन बाई टेन किलोमीटर्स कर लें, या आपने ज़्यादा इंक्रीज़ करना कर सकते हैं, मुझे कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट, यहाँ से जो आपने टेक्नोलॉजी यूज़ करनी है उसका नाम है इंटरनेट अंडरस्कोर टूल बॉक्स, ये मौजूद है, क्लिक करेंगे हो जाएगा। ये आपका आ जाएगा। उसके बाद आपका एंड बताएगा कि आपने क्या क्या कंप्लीट करना है। आप उस कैंपस लेवल का network है, टेन बाई टेन माइल्स का है, इंटरनेट अंडरस्कोर टूल बॉक्स जो है टेक्नोलॉजी है। उसके बाद आपने इसे फिनिश कर देना है। जब करेंगे तो I am sorry कि इसे कि ये थोड़ा टाइम लेगा। आ, <coughs> जो नए नए सिस्टम इंस्टॉल कर चुके हैं सो Riverbed को या OPNET को, तो ये कोई अबाउट टेन टू फाइव मिनट्स लेगा। मैं सिस्टम मानता हूँ कि ज़्यादा तेज़ नहीं है, लेकिन फिर भी इट टेक्स अबाउट फाइव या three to four minutes to load. जब ये लोड हो जाएगा तो उसके बाद हम काम शुरू करेंगे।
अच्छा जी, ये लोड हो चुका है। ये आपका ऑब्जेक्ट पैलेट है। बेसिकली इसमें जो मैंने कहा था कि मैंने एक राउटर प्लेस करना है, उसके साथ मैं बंच ऑफ सिस्टम्स कनेक्ट करूँगा। उसके बाद आप उसको मैं कॉपी पेस्ट करके तीन चार हिस्सों में डिवाइड कर, मतलब उसको कर दूँगा प्रिंट या कॉपी कर दूँगा, पेस्ट करूँगा और एक फुल फ्लैज network बन जाएगा। जो मैंने समझाया, अगर नहीं समझ आया तो मैं उसको आपको शो करके दिखाता हूँ। बेसिकली मैं एक राउटर प्लेस करूँगा। राउटर के लिए जो है, राउटर सॉरी राउटर के लिए जो प्लेस करना है वो है ethernet four underscore slip underscore gateway. ये अगर इसको मैं यहाँ लेकर जाऊँ तो लिखा हुआ है आईपी राउटर है एक, तो <coughs> इसको मैं ड्रैग करके यहाँ प्लेस करूँगा और इसको मैं रीनेम कर दूँगा। नोड अंडरस्कोर ज़ीरो है तो इसको मैं रीनेम कर दूँगा राउटर वन के नाम से। ओके, अच्छा जी, इसको मैंने आ, कर दिया रीनेम। इसके बाद बंच ऑफ सिस्टम प्लेस करने हैं। अब वापस बजाय कि आप सारे सिस्टम को बारी बारी कनेक्ट करें with ethernet underscore work station जो कि आपका वर्क स्टेशन है, तो इसका आसान तरीका ये है कि आपके यहाँ टॉप पर कुछ सिस्टम्स पहले से इंस्टॉल्ड हैं, आपस में एक दो तीन वायर के साथ कनेक्टेड हैं। जैसे ये वाला सिस्टम जो है इसमें कोई टेन टू फिफ्टीन सिस्टम हैं जो कि ten base T underscore wire ten base T wire से कनेक्टेड हैं, ये हंड्रेड बेस टी वायर के साथ कनेक्टेड है और हंड्रेड बेस एक्स वायर के साथ कनेक्टेड है। तो जो आपको चाहिए हो तो आप वहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं इनको सेलेक्ट करूँगा जो कि hundred base T switch LAN, ठीक। तो इसको मैं ड्रैग करनी है, एक यहाँ प्लेस करूँगा, एक यहाँ प्लेस करूँगा। इनको रीनेम अगर आपने करना है तो मोर देन वेलकम. इनको मैं नेम कर देता हूँ नेट इलेवन के नाम से, या इसको इस नहीं करें, ठीक है, यस, नेट इलेवन के नाम से, और इसको मैं दे देता हूँ नेट ट्वेल्व के नाम से। <coughs> ये हो गए आपके दो सिस्टम्स। इसके अंदर by default twenty to I think twenty systems place है इसके अंदर, और इसके अंदर ट्वेंटी सिस्टम प्लेस्ड हैं आपस में ये कनेक्ट करने के लिए, क्योंकि इसके अंदर हमने वाई चूज़ किया hundred base T underscore LAN switch जो लैन है, तो बेसिकली इनको आपस में कनेक्ट करने के लिए, इसको इसके साथ और इसको इसके साथ कनेक्ट करने के लिए आपको हंड्रेड बेस टी वायर चाहिए है, जो कि ये मौजूद है ethernet underscore ethernet hundred base T. इसको आप यहाँ से लेकर ड्रैग करेंगे और जिन दो सिस्टम के दरमियान कनेक्ट करना है उनको आपस में कनेक्ट कर देंगे। तो बेसिकली ये आपका तैयार हो गया। इसको मैं थोड़ी देर के लिए मिनिमाइज़ कर देता हूँ, मैं बाद में इस ऑब्जेक्ट पहले खोलना हुआ तो खोल सकता हूँ। तो बेसिकली अब जितना काम मैंने करना है मैं इस पर अप्लाई करूँगा इस पूरे इस, इस network पर, और इसको कॉपी पेस्ट करके तीन चार और राउटर लगा दूँगा, इसी तरह उनकी सेम सेटिंग के साथ उनको आपस में कनेक्ट कर दूँगा। तो एक आपका network पर एक राउटर जो सिस्टम है आपका तीन और इससे हो जाएंगे एग्जैक्ट डुप्लीकेट। तो करना ये है कि आपने राउटर पर राइट क्लिक करना है, एडिट एट्रीब्यूट्स में जाना है, ये आपके पास ओपन हो जाएगा इसके एट्रीब्यूट्स। तो सबसे पहला काम आपने जो करना है वो है आई थिंक आई थिंक कहना चाहिए, आपने जाना है रिपोर्ट्स में। आपने रिपोर्ट्स के अंदर ये आपका बिल्कुल नीचे एंड पर आए तो लिखा हुआ रिपोर्ट्स होंगे। यस, ये रहा। रिपोर्ट्स को एक्सपेंड करेंगे, इसके अंदर आपको बिल्कुल एंड पर होगा RIP राउटिंग टेबल, ठीक। इसको आपने एक्सपेंड करना है। इस वक्त देख रहे हैं स्टेटस डिसेबल्ड है, इसमें RIP इनेबल नहीं है, आपको इनेबल करना पड़ेगा इस राउटर पर। आप स्टेटस को डिसेबल हो जाए इनेबल कर देंगे तो इस स्पेसिफिक राउटर पर RIP इनेबल हो गया है। इसके बाद जो आपने दूसरी चीज़ करनी है वो ये है कि आपने आईपी को एक्सपेंड करना है। सबसे पहली ऑप्शन एक्सपेंडेबल जो है आईपी एक्सपेंड किया, इसके अंदर एक है आईपी राउटिंग पैरामीटर्स के नाम से, इसको आपने एक्सपेंड करना है। इसके अंदर एक लूप बैक इंटरफेस है, जिसको अगर आप इसको कर सकते हैं तो आपको बताएगा allows the configuration of loop back specific parameters. इसके अंदर आपने क्या करना है, नंबर रो रोज ज़ीरो है, आपने रो वन ऐड करना है और सिंपल आपने इसे ओके दबा देना है, नथिंग एल्स। ये काम आपने करना है, आपने RIP इनेबल करना है और उसमें लूप बैक इंटरफेस की एक रो ऐड कर देनी है, बस ये काम करना है। इसके बाद आपने इसे सेलेक्ट करना है सारे को, आप कंट्रोल ए से कर लें या इसको आप माउस के साथ ड्रैग करके कर लें, कोई इशू नहीं है। इसको आपने कॉपी करना है, आप कंट्रोल सी से कर लें या आपने आई थिंक राइट क्लिक करने की ऑप्शन अगर होती है तो नहीं, सॉरी कंट्रोल सी की ऑप्शन है। सारे को सिलेक्ट करें, कंट्रोल सी करें, उसके बाद कंट्रोल वी करें, आपको एक और आ जाएगा सिस्टम। प्लेस की इधर, एक इधर और एक इधर। फिर इसके बाद आपने डिज़ाइन बनाना है। यहाँ पर आपकी मर्ज़ी आती है कि आपने किस किस्म का डिज़ाइन बनाना है। आप कोई फ्लावरी से डिज़ाइन बना सकते हैं या बेसिक स्क्वायर से डिज़ाइन बना सकते हैं, मर्ज़ी आपकी है। <coughs> मैं एक स्पेसिफिक मैनुअल को फॉलो कर रहा हूँ तो उसके हिसाब से जो डिज़ाइन उसमें रेफ़र हुआ हुआ है मैं उसको ही उसके हिसाब से डायग्राम बना रहा हूँ। ये बेसिकली बन गया। इन सारे राउटर्स पर वही सेटिंग अप्लाई हुई हुई है जो कि मैंने इस राउटर अप्लाई किया था। आप देखेंगे नाम भी इसके उसके हिसाब से बन गया, router one, router two, router three and router four. ये इलेवन ट्वेल्व किया था, ये thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen and eighteen बन गए हैं। अब इन आपस राउटर्स को और राउटर्स को आपस में कनेक्ट करना है। इसके लिए आपने जो वायर यूज़ करनी है वो है आपकी P P underscore D C D S three, ये मौजूद है। इसकी data rate about forty four M B के करीब है, तो इसको हम इस्तेमाल कर रहे हैं। P P P underscore D S three है, इसको आप लेकर आएंगे या ड्रैग करके प्लेस करेंगे और राउटर्स के दरमियान जो है कनेक्शन क्रिएट कर देंगे। एक किस्म का स्क्वायर ही बन गया मेरे पास। <coughs> अब ये हो गया आपका काम जो बेसिकली आपने करना था। अब आपने करना है स्टैट्स सेलेक्ट करने हैं जिनकी बेसिस पर आपका रिजल्ट जनरेट होगा या ग्राफ जनरेट होगा। राइट पर कहीं भी वर्क स्पेस से राइट क्लिक करें, चूज़ इंडिविजुअल स्टैटिस्टिक्स में जाएं, क्लिक किया। यहाँ पर आपने पहला जो काम करना है आपने ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स एक्सपेंड करना है। यहाँ पर किया, ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स में आपके बिल्कुल एंड पर एक होगा RIP के नाम से, इसे आपने एक्सपेंड करना है। यहाँ पर जो आपने चेक करना है वो सिलेक्ट करना है traffic sent and traffic received in the form of bits per second, ये सिलेक्ट हो गया। उसके बाद आपने नोड स्टैटिस्टिक्स को एक्सपेंड करना जो सेकंड लास्ट ऑप्शन है। इसके अंदर बिल्कुल एंड पर हमने सेलेक्ट करना है route table. Route table expand किया, Total number of update select किया। अब ये क्यों कर रहा हूँ मैं आपको थोड़ी देर में कोई टू मिनट्स में बताता हूँ कि मैं क्यों कर रहा हूँ। इसको अभी करंटली मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो बेसिकली ये किया है कि ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स में मैंने RIP के अंदर traffic sent and traffic received और नोड स्टैटिस्टिक्स के अंदर मैंने राउट टेबल के अंदर रूट टेबल या राउट टेबल उसके अंदर टोटल नंबर ऑफ अपडेट्स को सिलेक्ट किया, क्या सिलेक्ट किया, ओके हो गया। इसके बाद आपने इसको रन करना है। रन के लिए आपको कंट्रोल आर दबाएं या यहाँ एक रनिंग मैन है या भागने वाला बंदा है उसे क्लिक कर लें, या डी एस पर जाकर choose individual discrete event simulation को सिलेक्ट कर लें। इसको सिलेक्ट किया, आपने इसे रन करना है, डिपेंड आप पर करता है कितनी देर के लिए करना है। जो बस आपने थोड़ी सी इसमें एडिटिंग करनी है। एडिटिंग में ये करना है कि आपने आईपी को एक्सपेंड करना है। आईपी को एक्सपेंड करना है तो यहाँ पर आप पहली ऑप्शन देखेंगे IP dynamic routing protocol by default default ही हुआ हुआ है। आपने इसे सेलेक्ट करना है RIP, क्लिक करेंगे इसके ऊपर तो आपको पहली ऑप्शन RIP की आएगी। आईपी इंटरफेस एड्रेसिंग मोड है, ऑटो एड्रेस हुआ हुआ है, इसको ऑटो एड्रेस स्लैश एक्सपोर्ट करना है। ऑटो एड्रेस मुराद ये है कि जिसके जितने भी आईपी एड्रेस इन पीसीस को मिल रहे हैं वो ऑटो एड्रेस्ड होंगे इन द बेसिस वो खुद डिसाइड करेगा class A class B class C से कौन सा आईपी किसको पीसी को मिलना है। इसके अंदर ये मैं ऑटो एड्रेस स्लैश एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ ताकि एंड में जब आप इसको सेव करेंगे तो एक फाइल एंड सिमुलेशन के एंड में जनरेट होगी जिसमें सारे पीसीस के आईपी जनरेट होंगे और वो एक जगह जगह सेव हो जाएंगे। आप उन्हें बाद में खोल सकते हैं और अपने जो दूसरा सिनेरियो बनाएंगे उसके अगेंस्ट कंपेयर कर सकते हैं कि कितनी चेंजेस हुई हैं, वो आगे जाकर डिस्कस करेंगे। RIP auto address slash export और उसके आगे यहाँ पर थर्ड लास्ट है सिमुलेशन एफिशिएंसी। आपने इसे एक्सपेंड करना है, बिल्कुल एंड पर है RIP sim efficiency, yes this is it, ये इनेबल हुई हुई है। बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट ये है कि आपका RIP थोड़ी देर के लिए कोई थोड़ी देर के लिए जनरेट स्टार्ट होगा, उसके बाद वो स्टॉप हो जाएगा, फिर उसका प्रोटोकॉल काम करना बंद कर देगा। हमने ये करना है, हमने इसे लगातार जितनी देर एंड ऑफ सिमुलेशन तक इसे हमने इनेबल्ड रखना है। तो उसको इनेबल करने के लिए आप इसे डिसेबल कर देंगे। कभी कभी चीज़ को ख़राब करने, अच्छा करने के लिए ख़राब करना पड़ता है। तो <coughs> इनेबल हुआ था, इसे डिसेबल करना है ताकि आपका R I P end of simulation तक चलता रहे। इसके बाद याद रखें डिसेबल्ड नॉट इनेबल्ड, इसको आपने रन करना है। आप रन करेंगे तो आपकी इनिशियलाइज सिमुलेशन होगी और ये रन हो जाएगी, उम्मीद तो है रन हो जाएगी, यस ये रन हो गई। उसके बाद आपने रिजल्ट ब्राउज़र्स में यहाँ पर ऑप्शन है, इसे क्लिक करना है, ये आपके विंडो ओपन हो जाएगी ग्राफ की। यहाँ पर <coughs> ये आपका ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स हैं, आपका ट्रैफिक सेंड हो रहा है और ट्रैफिक रिसीव हो रहा है। आपस में सेलेक्ट करना है तो आप ओवरलेट कर लें, तो ट्रैफिक सेंट रेड है और ट्रैफिक रिसीव इतना है इसके हिसाब से, not the best but still बेहतर है। इसके बाद आपने एक चीज़ चेक करनी, ऑब्जेक्ट कैंपस network में आपके पास हमने सेलेक्ट किया था रूट टेबल के अंदर टोटल नंबर ऑफ अपडेट्स। तो इस वक्त मैं एक स्पेसिफिक राउटर के अंदर देखूंगा, वो है राउटर नंबर वन। राउटर नंबर वन के अंदर राउट टेबल आप क्लिक करूँ तो आपके पास इस तरह ग्राफ शो होगा, शायद नज़र ना आए लेकिन यहाँ पर एक डॉट लगा हुआ है। अगर आपने डॉट को देखना है तो आप इसको एवरेज कर दें तो आपको स्ट्रेट लाइन आ जाएगी।
बेसिकली इसका मतलब ये है कि टोटल नंबर ऑफ अपडेट्स एक ही हो रहा है। एक पॉइंट पर आपका जब network स्टार्ट होगा तो एक RIP वर्क्स आएगा, ये काम आएगा, तो <coughs> ये होगा कि आपका जो टेबल अपडेट होंगे हर राउटर पर कि कौन सा राउटर के साथ कौन सा network है, उसके हिसाब से network आपका जनरेट होगा उसके अंदर। तो ये टोटल नंबर ऑफ अपडेट्स एक है कि एक ही दफ़ा अपडेट हुआ, काम ख़त्म। उसके बाद network आपका बिल्कुल सही हालत में चलता रहा और आपका काम बेस्ट रहा। अब हमने इसको करना है, देखना है कि अगर बाय चांस network के दौरान, सिमुलेशन के दौरान एक लिंक बाय चांस फेल हो जाती है, 200 सेकंड बाद, 300 सेकंड बाद या कोई 10 मिनट 15 मिनट के बाद लिंक फेल हो जाता है, तो आपका RIP उसको किस तरह अडेप्ट करे, कितने अपडेट्स करे, कितना क्या करेगा, सारा कुछ हम देखना चाहते हैं। तो उसके लिए आपने करना ये है कि सबसे पहला काम इसे आपने सेव करना है। कंट्रोल एस करें, सेव करें, या बस सेव हो जाएगा। <coughs> इसके बाद आपने इसे करना है डुप्लीकेट सिनेरियो। डुप्लीकेट सिनेरियो में अब इसको नाम दूंगा link failure। मैं इसमें एक जानबूझकर एक link failure करूँगा। अब जब आपका ये खुल गया, ये आपका link failure का डुप्लीकेट सिनेरियो बन गया। इसके अंदर आपने खोलना है ऑब्जेक्ट पैलेट। ऑब्जेक्ट पैलेट देखें पिछले सिनेरियो में ओपन ओपन होगा, लेकिन इसमें ओपन करने के लिए आपने टोपोलॉजी में जाना है। पहली ऑप्शन है ऑब्जेक्ट ओपन ऑब्जेक्ट पैलेट, खोला। This will take again some time, थोड़ी देर वेट करते हैं। मैं जब ओपन होगा मैं वापस आता हूँ। अच्छा, ये ओपन हो गया है। इसके अंदर आपने अब करना ये है कि इसके अंदर एक ऑप्शन है यूटिलिटीज़ की। अगर आप बिल्कुल एंड पर जाएँ, बिल्कुल एंड पर, तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शन है यूटिलिटीज़ की। ये यूटिलिटीज़ है, इसको आपने करना है एक्सपेंड। यहाँ पर अगेन ये थोड़ा सा टाइम लेगा, one minute to two minutes ये आवाज़ आती रहेगी क्योंकि हर चीज़ लोड हो रही है। अगर ये आपके बाई चांस में आवाज़ आती है टन टन की, this is basically loading up, तो इसमें टेंशन होने वाली बात नहीं, आपका सिस्टम डेड नहीं हो रहा है या उसमें एरर नहीं आ रहा, ये होगा, आवाज़ आएगी। तो I still in wait. अच्छा जी, जब ये यूटिलिटीज़ खुल जाएगा, इसके अंदर एक ऑप्शन है फेलियर रिकवरी की, यहाँ पर मौजूद है। इसके आगे डिस्क्रिप्शन अगर आप देख सकते हैं तो लिखा हुआ note slash link failure failure dash recovery specification. इसको आपने यहाँ ड्रैग करके, सॉरी गलत आ गया, failure recovery, yes failure recovery है, इसे ड्रैग करके आपने कहीं भी अपने वर्क स्पेस में प्लेस कर देना। इसके बाद आपने इसको अगर रीनेम करना है चाहते हैं तो रीनेम कर सकते हैं। मैं इसे फेलियर दे रहा हूँ बेसिकली फेलियर करने के लिए। इस पर आपने करना ये है, राइट क्लिक करके एडिट एट्रीब्यूट्स में जाना है।
ये यहाँ खुल जाएगा। इसमें एक आपके पास ऑप्शन है link failure recovery specification और node failure recovery specification. Basically हमने एक लिंक को फेल करके देखना है, नोड को फेल करें तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपका network ही डेड हो जाएगा। यहाँ से यहाँ जा पाएगा, लेकिन यहाँ ये जो अगर इसको फेल करते हैं तो यहाँ से यहाँ चला जाएगा, यहाँ से यहाँ चला जाएगा, लेकिन this and this and this will be completely out of question. तो link failure slash recovery specification expand करेंगे। जितने आप लिंक्स फेल करना चाहते हैं उसके हिसाब से आपने नंबर रोज़ को इंक्रीज़ करना है। मैं इस वक्त एक लिंक को फेल करूँगा, ये राउटर वन टू राउटर टू को, तो इसके अंदर जो रो, नंबर रोज़ हैं तो मैं उसको वन डाल दूँगा, इंक्रीज़ कर दूँगा। अगर आपने ज़्यादा करने हैं तो आप ज़्यादा कर सकते हैं। जब आप करेंगे नंबर रोज़ वन को, आपको नीचे लिखा जाएगा अनस्पेसिफाइड, एक्सपेंड किया, इसमें नेम के आगे अनस्पेसिफाइड है, अनस्पेसिफाइड को क्लिक कर देंगे तो आपको जितने लिंक्स एग्जिस्ट करते हैं आपके network में शो कर देगा। जैसे मैंने कहा राउटर वन और राउटर टू के दरमियान जो लिंक है उसका फेल करना है, तो हम यहाँ सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपके पास मौजूद है router one to router two, router one to router two link है, इसे आपने क्लिक किया। और मैं चाहता हूँ कि ये जब आपकी सिमुलेशन टू हंड्रेड सेकेंड्स गुजर जाते हैं तो उस पॉइंट पर फेल हो। अगर आप इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप इंक्रीज़ भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसमें, आपकी मर्ज़ी है। इसके बाद आपने ओके करना है, बाकी आपकी कोई चीज़ आपकी चेंज नहीं होगी। आपने इसे रन करना है, ये भी आपके बाय डिफ़ॉल्ट वही होंगे जो आपने सेट किए हुए हैं। आप इसे रन करेंगे, जब आप रन कर लेंगे आपका रिज़ल्ट क्रिएट होंगे। <clears throat> अब मैंने दोनों सिनेरियोज़ को कंपेयर करना है। मैं करंट प्रोजेक्ट को यहाँ सेलेक्ट करूँगा। इस करंट प्रोजेक्ट में आपका नो link failure और link failure दोनों प्रोजेक्ट्स आ जाएंगे सिनेरियोज, उन दोनों सेलेक्ट हो गया। अब मैंने देखना है राउटर वन को, राउटर वन में गया तो यहाँ टोटल नंबर ऑफ अपडेट्स है, एक्सपेंड किया, आपके पास दो ग्राफ शो हो रहे हैं, तो इसे मैं ओवरलेट करता हूँ। आप देखेंगे कि दो डॉट्स नज़र आ रहे हैं लेकिन सही तरह ग्राफ शो नहीं हो रहा। अब आपने इसको मैं एक किस्म से बार चार्ट के फॉर्म में लेकर आऊँगा ताकि ज़्यादा अच्छी तरह आइडेंटिफाई हो सके कि आपके कितने नंबर ऑफ अपडेट्स हुए हैं और कितना काम हुआ है। तो यहाँ पर एक बिल्कुल एंड पर शो का बटन राइट बॉटम पर क्लिक करेंगे, आपके पास ये चीज़ खुल जाएगी। इसको आप इनलार्ज कर दें, इस तरह करके इनलार्ज हो जाएगा। इसके ऊपर आप राइट कहीं भी राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन है ड्रॉ स्टाइल की। ड्रॉ स्टाइल के अंदर एक ऑप्शन है बिल्कुल थर्ड लास्ट पर बार चार्ट, तो बार चार्ट ये आपका बन जाएगा। एक बेसिकली ये कह रहा है कि एज अ आपका ग्राफ है form of bar chart create हो गया। आ, <clears throat> ये जो है लाइन जो ब्लू हुई हुई है लेफ्ट साइड पर, ये रेड होनी चाहिए जो कि नहीं हो रही है। I think इसमें कोई एरर आ गया। बेसिकली जब आपका लिंक network चल रहा था सिर्फ एक लिंक फेल हुआ, एक दफ़ा कोई लिंक फेल नहीं हुआ, आपके एक ही अपडेट हुई। लेकिन जिस वक्त आपका लिंक फेल होता है तो आप देखेंगे 200 सेकंड्स के बाद एक अपडेट हुई, उसके फ़ौरन बाद एक और अपडेट हुई कि जब network आपका लिंक डाउन हुआ, router one two sorry router one और राउटर टू दरमियान लिंक डाउन हुआ, तो उसने RIP ने फिर से सारे राउटिंग टेबल्स को अपडेट किया और उसके हिसाब से बताया कि कौन सा काम का होना चाहिए। और यहाँ पर आपका सिमुलेशन ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया। अगले lecture का इंतज़ार करना। Thank you and खुदा हाफ़िज़।